हॉलीवुड की छः कमाल की सस्पेंस थ्रिलर फिल्में जो कि आपका दिमाग घुमा देगी और आपको उलझन में डाल देगी। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज की इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ हॉलीवुड कुछ छः सस्पेंस थ्रिलर फिल्में जो कि बेहतरीन से बेहतरीन है और आपका और आपका दिमाग घुमाने का दम रखती है। तो हमारे काउंटडाउन के नंबर छः पे आती है फिल्म आइडेंटिटी। ये फिल्म 2003 में आई थी। एक हॉरर मिस्ट्री फिल्म है जिसे आईएमडीबी पर 7.3 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली। अब इस फिल्म की कहानी बिल्कुल सिंपल है। इस फिल्म में हमें मैकलम नाम का एक अपराधी दिखाया जाता है जिसके ऊपर बहुत सारे लोगों का मर्डर करने की चार्ज होती है और उसे अब फांसी दी जाने वाली होती है। लेकिन तभी उसका साइक्रेटिस्ट वहाँ पर पहुँच जाता है जिसका के नाम होता है डॉक्टर मलिक, और वो उसके खिलाफ जो भी गवाह पेश किए गए वो सभी गलत थे और वो कहता है कि मैकलम जो है वो एक दिमागी मरीज़ है। तो आखिर क्या थी सच्चाई, ये सब जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। ये एक कमाल की सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है जिसे आपको एक बार तो ज़रूर देखना चाहिए। काउंटडाउन के नंबर फाइव पे फिल्म आती है the girl with dragon tattoo. ये फिल्म 2011 में आई थी जिसे आईएमडीबी पर 7.8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली। अब बात करें जाए इस फिल्म की कहानी की तो इस फिल्म में दिखाया जाता है कि हेनरिक की 16 साल की पोती हैरियट को अचानक कोई गायब कर देता है। बाद में उसकी हत्या भी हो जाती है, लेकिन अचानक हेनरिक को एक लेटर मिलना शुरू हो जाता है जिस तरह उसकी पोती उसे लिखा करती थी ठीक उसके जन्मदिन के दिन। अब हेनरिक को ऐसा लगता है कि वो हत्यारा उसे चिढ़ा रहा है, तो अब हेनरिक उसे ढूंढने निकल पड़ता है। तो क्या हेनरिक उसे ढूंढ पाता है या नहीं, जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। इस फिल्म में आपको कमाल की इन्वेस्टिगेशन देखने को मिलेगी। तो अगर आपने अब तक इस फिल्म को नहीं देखा तो एक बार जरूर ट्राई कीजिए। हमारे काउंटडाउन के नंबर चार पे आती फिल्म माइटिक रिवर। ये फिल्म 2003 में आई थी। एक थ्रिलर क्राइम फिल्म है जिसे आईएमडीबी पर 7.9 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली। इस फिल्म में दिखाया जाता है कि दो आदमी जो कि पुलिस की तरह देख रहे थे वो डेव को अगवा कर लेते और उसका चार दिनों तक शोषण करते। और बाद में हमें दिखाया जाता है कि जिमी जो कि एक अपराधी होता है उसकी एक दुकान होती है। डेव को ऐसा लगता है कि उसके साथ जो कुछ हुआ था वो जिमी ने किया। तो अब डेव के साथ जो भी गलत किया था वो सच में जिमी ने किया था या फिर किसी और ने किया था, ये सब जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। हमारे काउंटडाउन के नंबर तीन पे आती है फिल्म गॉन गर्ल। ये फिल्म 2014 में आई थी। ये एक Thriller mystery फिल्म है जिसे आईएमडीबी पर एक Thriller mystery फिल्म है जिसे आईएमडीबी पर 8.1 आउट ऑफ 10 की रेटिंग। जब निक अपनी शादी की पाँचवीं सालगिरह पर घर पहुंचता है तब उसे पता चलता है कि उसकी पत्नी एमी गायब होती है, लेकिन मीडिया और पुलिस वालों को शक होता है कि निक ने ही अपनी पत्नी को गायब किया है, क्योंकि निक और एमी के बीच कुछ भी सही से नहीं चल रहा होता है। तो आखिर क्या थी सच्चाई, क्या निक ने सच में एमी को गायब किया था या फिर उसके पीछे कोई और था, ये जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। इस फिल्म में आपको कमाल का सस्पेंस थ्रिल देखने को मिलेगा। हमारे काउंटडाउन के नंबर दो पे आती है film the usual suspects. IMDb पर इस फिल्म को 8.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली। अब बात करी जाए इस फिल्म की कहानी की तो इस फिल्म में दिखाया जाता है कि डीन एक खाड़ी में एक जहाज़ पर फंस जाता है जहां पर उसका सामना एक अनजान व्यक्ति से होता है जो कि उसे गोली मारकर घायल कर देता है और पूरे जहाज़ को भी जला देता है।
अब पुलिस को चार आदमियों पर शक होता तो उनमें से कौन था वो जिसने डीन को मारा था, ये पुलिस खोजने की कोशिश करती है। तो क्या पुलिस उसका पता लगा पाती भी या नहीं, जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। इस फिल्म में भी आपको कमाल की इन्वेस्टिगेशन देखने को मिलेगी। अब सस्पेंस थ्रिलर फिल्म की बातें चल रही हो और उसमें शटर आइसलैंड फिल्म का नाम ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो हमारे काउंटडाउन के नंबर वन पे आती है फिल्म शटर आइसलैंड। ये फिल्म 2010 में आई थी। ये एक Thriller mystery फिल्म है जिसे आईएमडीबी पर 8.2 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली। अब बात करें जाए इस फिल्म की कहानी की, तो इस फिल्म में दिखाया जाता है कि अमेरिकी मार्शल एडवर्ड टैग और उनके एक दोस्त बोस्टल हर्बल शटर आइसलैंड जाते हैं, जहाँ पर कि जो क्रिमिनल पागल होते हैं उनके लिए एक अस्पताल बनाया गया होता है। वहाँ पर रेचल नाम की एक मरीज लापता हुई होती है, जिसने कि तीन बच्चों को डुबा कर मार दिया होता है। अब जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ती है तैसे तैसे इनकी परेशानियाँ बढ़ती जाती है और इन पर खतरा भी बढ़ते जाता है। तो ये अब इन खतरों से कैसे बचते हैं और आगे क्या होता है और क्या राज उस अस्पताल में दबे थे, ये सब जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। ये एक कमाल की फिल्म है। बाकी आप कमेंट करके बताओ आपने इनमें से कौन सी फिल्म इससे पहले देखी है, और ऐसे और अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने चार दोस्तों में भी शेयर कर दो।